महाराश्ट्री की सियासत में इन दिनों दीशा सालियान की मौत का मामला एक बार फिर गर्माया हुआ है अभिनेता सुशान सिंग राजपूत की मैनेजर दीशा की मौत में आदित्य ठाकरे के शामिल होने को लेकर सवाल उठाये जा रहे है बिजेपे के साथ ही एकनाशिंदे गुट के कुछ नेता दीशा सालियान की मौत को लेकर पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के बेटे अदित्य ठाकरे पर निशाना साथ रहे है ये मामला इसलिए भी गरमाया हुआ है क्योंकि महाराष्ट की डिप्यूटी सीम देविंद्र फटनविस ने हाल ही में इस मामले में साइटी जाज कराने का निर्देश दिया है अभी तक इस मामले को लेकर चुप रहने वाले अदित्य ठाकरे ने अब इस मामले में कहा कि उन पर लगाये जा रहे सारे आरोप पूरी तरह से बेबुनियात है इस आरोप में कोई सच्चाई नहीं है क्योंकि दिशासालियान की मौत के समय वो अपने नाना को देखने के लिए अस्पतार गए हुए थे आगे कहा कि जो लोग अपने घर के और पार्टी के नहीं हुए उनसे हम क्या उमीद कर सकते हैं उन्होंने कहा कि मुझे पर जोटे आरोप लगा कर मुख्यमंत्री एकनाशिंदे की भूमी घोटालस से लोगों का ध्यान भटकाने की साजिश की जा रही है